Hello guys, welcome back to my YouTube channel Pooja technical classes. आज की इस वीडियो में हम bihar Amin 1767 लेटेस्ट अपडेट के साथ, टुडे अपडेट के साथ हम वीडियो में बने हैं। आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा गाइज, और अगर हमारे चैनल पर नए होंगे या जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लेना है गाइज, जिससे कि आपको टाइम टू टाइम हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए हम बिना देरी के वीडियो को कर लेते हैं शुरू। Bihar Amin 1767 जो कि हाल फिलहाल में हाई कोर्ट ने इस बहाली को रद्द कर दी है, उसी के ऊपर एक अपडेट आई है और अभ्यर्थियों का क्या मांग है हम आइए जानते हैं। तो आइए जान लेते हैं क्या कुछ अपडेट है आज की डेट में 20/12/2021, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्या कुछ लिखी हुई है, पूरा अपडेट हम एक एक करके जान लेते हैं। अमीन पद के सफल अभ्यर्थियों के लिए जो बच्चे क्वालिफाइड हुए हैं उनके लिए सरकार से विशेष पहल की गई है, विशेष पहल की मांग की गई है, जो कि सभी अभ्यर्थियों का यही मांग है कि हमारी बहाली जो है, अमीन के पद पे हुई है वो जो है कि काउंसलिंग प्रक्रिया हो और हमारा फाइनली ज्वाइनिंग हो, सिलेक्शन हो। तो आगे क्या अपडेट है हम एक एक करके जान लेते हैं। लिखा हुआ है, अमीन पद की नियुक्ति के लिए 2019 में विज्ञापन के आधार पर आयोजित लिखित परीक्षा में सफल रहे अभ्यर्थियों ने नियुक्ति में कानूनी व्यवधान उत्पन्न होने पर अफसोस जताते हुए राज्य सरकार से विशेष पहल करने की मांग की है। कुछ अभ्यर्थियों का यहाँ पे नाम लिखे हुए हैं, जैसे विपुल तिवारी, रवि सिंह, सरताज आलम, मोनिका गुप्ता, साहिल सिन्हा, विवेक कुमार, आदिति राज, सोनू सिंह, दीपिका कुमारी, रजनी कुमारी, संध्या सिंह आदि अभ्यर्थियों ने कहा है कि 2019 में ही उन लोगों ने विहित प्रावधानों के तहत आवेदन किया, निर्धारित शर्तों को पूरा करते हुए आयोजित परीक्षा में कामयाबी भी पाई। आवेदन करने के बाद उनका काफ़ी समय नियुक्ति की प्रत्याशा में व्यतीत हो चुका है, लिहाजा कानूनी अड़चनों को दूर कर उनकी नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त करने के लिए सरकार से विशेष पहल की उम्मीद है। तो इस बहाली के लिए अभ्यर्थियों ने अपना टाइम दिया है, क्योंकि 2019 में ही इसकी बहाली निकाली गई थी और ये दो साल के बाद भी बहाली जो है कि।